अच्छे और मज़ेदार म्यूज हिंदी में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में रहे बेल आइकॉन को दबा दीजिए प्राइपुर, 36 गा के कवर्था जिले में एक अनूठी परंपरा के तहट बैगा आदिवासियों के विवाह में दूलहे को दूलहन की माशराब पिला कर रस्म की शुरुआत करती है और इसके बाद पूरा परिवार इसका सेवन करता है यही नहीं दूलहा और दूलहन भी एक दूसरे को शराब पिला कर इस परंपरा का निर्वहन करते हैं इसके बाद पूरे गाउं में शादी का जश्न मनाया जाता है अगर आप सोच रहे हैं कि शराब बुरी चीज है और शादी व्याह जैसे मांगलिक कार्य में इसका क्या काम तो आप गलत हैं बैगा आदिवासियों का समुदाए इस पूरे मामले में पूरी तरह से अलग है क्योंकि इस समुदाए में शादी व्याह से लेकर मातम में भी शराब का सेवन किया जाता है जिले के सुदूर वनांचल में निवासरत बैगा आदिवासी परिवार में अब शादी का सिलसला शुरू हो जाएगा शादी पर्व का इन परिवारों को बेसबरी से इंतजार होता है शादी पर्व में बाराती और घरती तो शराब पीते ही हैं साथ ही दूलहा दूलहन को भी शराब का शगुन करना बहत जरूरी होता है बाराद जब दूलहन लेने गाउं पहुचती है तो सबसे पहले शराब का ही शगुन किया जाता है खुद दूलहन की मा दूलहे को अपने हाथ से शराब पिलाती है इसके बाद दूलहे और दूलहन की बारी आती है और वे भी एक दूसरे को शराब पिलाते हैं बैगा समुदाय को करीब से जानने वाले चंदरशेखर शर्मा बताते हैं कि बैगा आदिवासियों की शादी में कोई पंडित नहीं होता और नहीं कोई विशेश सजावट होती है। यहां तक दहिज प्रथा भी पूरी तरह से बंध है। यहां चलता है तो केवल महुए से बनी शराव। अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में अपने सुझाव दीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस विडियो को देखने के लिए कर दो सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर लीजिए।